हेई गाईज, वेलकम तो मैं चानल, लाइप इस ब्यूटिफूल और आज की जो वीडियो है वो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, मेरी एक सब्सक्राइबर है गुंजनगर जिन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि मैं ड्राय स्किन के लिए कुछ होम रेमेडी सजेस्ट क करूँ जो की ड्राय स्किन को सॉफ्ट बना दे, ब्राइट बना दे तो येस मैं लेकर आई हूँ आज एक वीडियो जो है ड्राय स्किन वालों के लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो विडियो विदाउट टाइम वेस्ट यह स्किन के लिए आप उसको यूज पाएंगे आपके स्किन कितनी सॉफ्ट कितनी ब्राइट कितनी रेडियन्ट हो गई है आप प्लीज इसको ट्राइ कीज़ेगा तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी फिर्स रेमेडी जो हमारी फिर्स रेमेडी वो है आपको हाफ टेबल स्पून ग्लेसरिन में मिक्स करनी होंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं जिसको मैं अपने घर में खुद इसको फिर्स रेमेडी है इतने सालों से यूज होते हुए देख रही थी So please you can use this home remedy for dry skin This is the very very good Second, आप यूज कर सकते हैं glycerine को as a face toner आपको half लेनी है glycerine और half लेना है rose water और इसको बहुत ही अच्छे तरिके से आप mix कर लीजे और आपको सोने से पहले अपने face पे लगा लीजे या दिन में जब भी आपको time मिले आप इसको लगा सकते है और ये आपके skin पे बहुत अच्छा work करता है as a toner आपका काम करता है और आपके skin को बहुत soft बनाता है तो ये है हमारी second home remedy जो dry skin पे बहुत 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 अच्छा काम करते है वैसे तो आप glycerine को आप अपने normal face wash में mix करके भी use कर सकते है बट अगर आपको चाहिए home remedy तो आप लीजे half tablespoon basin and half tablespoon glycerine और उसमें आप mix कीजे rose water और आप उसे daily सुभा शाम अपना face clean कर सकते है ये आपका face wash तयार हो जाता है जो कि आपके skin के लिए बहुत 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 बढ़िया काम करता है तो जैसा कि हैं बोल रहे हूं कि dry skin वाले को तो tension लेने के जरुत ही नहीं है क्योंकि glycerine is there for you please use it आप इसको use कीजे और देखे कि आपके skin कितनी जादा soft होती है so next हम use कर सकते हैं glycerine को as a face mask आप नहाने से पहले 15-20 minutes पहले आदे घंटे पहले आप लीजी glycerine half tablespoon उसमें मिलाइए शहद यानी की honey और मिलाइए नीबू और इसको अपने face पे लगा के 15 minutes तक आप छोड़ दीजिए यह है आपके skin के लिए बहुत ही बढ़िया face mask इसके बाद आप normal water से अपना face wash कर लीजिए और उसके बाद देखिए आप अपने skin में कितनी आपको softness feel होगी अपने skin में आपके skin कितनी ही beautiful दिखाई और आप यूज कर सकते हैं glycerine को aloe vera gel में भी मिला के और जिनकी skin बहुत जादा dry है वो directly भी अपने अगर हाथ में भी dryness है तो glycerine यूज कर सकते हैं face पे भी बट उसको अगर आपको चिपचिपी लगती है greasy लगती है तो आप normal water से अपना face दो सकते हैं otherwise मैं suggest करूंगी कि आप glycerine को please किसी चीज में dilute करके लगाए और glycerine is very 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 good for dry skin so guys यह थी मेरी आज की वीडियो hope you like my video and अगर वीडियो पसंद आई हो तो comment करके जरूर बताना और यह जितनी भी मैंने आपको home remedies बताई है यह करने से होगा सिर्फ वीडियो देखने से नहीं होगा so please use these home remedies और इनके जो effect है वो आप जरूर प्लीज शेर करना आपको कैसे लगे मैं जल्दी ही एक और नहीं वीडियो लेकर आऊंगी and तब तक के लिए bye please subscribe my channel take care enjoy your life because life is beautiful